हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में देखते हैं क्या है नया, आइए तो फिर जानते हैं। आज का वर्ड है काइंड ऑफ। अमेरिकन इसको किस तरह प्रोनाउंस करते हैं? nativespeakers काइंड ऑफ को काइंडा कहते हैं।
It's not those kind of questions.
कुछ समझ में आया आपके? He is saying, let's not those kind of questions. Let's not those kind of questions. मतलब चलिए उस किस्म के सवालात ना कीजिए। काइंड ऑफ को इन्होंने काइंडा कहा है। एक टीचर क्लासरूम में टीच कर रहा है और उससे सवालात जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं तो वो स्टूडेंट्स से वो ये कह रहा है let's not those kind of questions, मतलब उन्हें समझा रहे हैं, मना कर रहा है कि इस तरह के सवालात ना कीजिए। तो काइंड ऑफ को इन्होंने काइंडा कहा है। अमेरिकन्स अपनी मूवीज़ में, कार्टून्स में और बाकी चीज़ों, ड्रामे वगैरह में इसी तरह के वर्ड्स यूज़ करते हैं, इसी तरह प्रोनाउंस करते हैं। nativespeakers इसी तरह कहते कहते हैं काइंड ऑफ को काइंडा। हमें इसीलिए समझ नहीं आता क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एडवांस और फास्ट इंग्लिश बोलते हैं, जबकि हमें काइंड ऑफ के बारे में मालूम है, काइंड ऑफ के बारे में हमने पढ़ा है, सुना है, लिखा है। इसी वजह से अमेरिकन मूवीज़ और ड्रामे वगैरह में इंग्लिश सबटाइटल्स होते हैं और इनके डायलॉग्स जो ये प्रोनाउंस करते हैं वो इनके पूरे डायलॉग्स नीचे लिखे हुए आते हैं ताकि जिसको समझ ना आ सके इतनी फ़ास्ट और एडवांस इंग्लिश ये बोल रहे हैं तो पढ़कर आप अंदाज़ा लगा लें कि ये क्या कह रहे हैं। आप ये सोचते होंगे कि ये तो इंग्लिश में मूवी है, मगर इंग्लिश में ही लिखा हुआ आ रहा है नीचे सारे डायलॉग्स वगैरह, इसी वजह से लिखे हुए आते हैं कि इनकी प्रोनाउंसिएशन हम कैच कर लें, ये क्या कहना चाह रहे हैं। तो इंग्लिश हम सुन भी रहे होते हैं मगर जो नीचे चल रहे होते हैं डायलॉग्स उससे हम समझ लेते हैं कि इन्होंने क्या वर्ड कहा है। काइंड ऑफ को इन्होंने काइंड ऑफ प्रोनाउंस किया है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ आ गया होगा। इसी तरह के और भी वर्ड्स जानने, सीखने, समझने के लिए और प्रोनाउंस करने के लिए मेरे चैनल को subscribe kijiye ताकि आप nativespeakers की इंग्लिश समझ सकें। इस तरह आपको एडवांस इंग्लिश समझ में भी आ जाएगी और अमेरिकन्स की तरह इंग्लिश बोलने भी लगेंगे और समझने भी लगेंगे कि वो क्या कह रहे हैं।
नॉर्मल english speaker और native english speaker में यही फ़र्क होता है जो आज आपने इस वीडियो में देखा। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। For more videos please subscribe my channel. Thanks for watching. Please don't forget to like, subscribe and share. Stay connected to Learn English with Sana Farhan. So long.